Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं दोस्तों एक Chemical stock के बारे में। ये केमिकल के साथ साथ फार्मास्यूटिकल के लिए भी काम करती है कंपनी। बहुत ही दिग्गज स्टॉक है, लगातार स्टॉक के अंदर बेहतरीन रैली देखी जा रही है। लॉन्ग टर्म के लिए आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं। अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में पैसा बनाएगा तो आप ऐड करिए, जब भी इसको मौका मिले गिरावट में ऐड करते चलिएगा दोस्तों इस स्टॉक को। दोस्तों बात कर रहा हूँ मैं शानदार stock IOL chemical and pharmaceutical के बारे में। बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है, रॉकेट रैली लगातार जारी स्टॉक के अंदर बीएसई एनएसई दोनों में स्टॉक लिस्टेड है और लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही शानदार प्ले हो सकता है। और सबसे अच्छी बात, इसका वैल्यूएशन अभी बहुत ही चीप है, तो अपसाइड बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है दोस्तों आगे। तो आज 16 सितंबर को करीब करीब एनएसई पे साढ़े छः परसेंट आप कह सकते हैं तेज, उनचास पचास रुपये की तेज़ी देखने को मिली और आठ सौ तेईस रुपये पे adjusted closing price. Previous close सात सौ तिहत्तर रुपये का, आज ये ओपन हुआ था सात सौ पचहत्तर पे और दिन का हाई लगाया आठ सौ उनतालीस रुपये। सात सौ पचहत्तर जहाँ पे ये स्टॉक खुला था वही इसने दिन का लो लगाया है। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही दिग्गज स्टॉक है, जगह दीजिए पोर्टफोलियो में, बहुत ही तेज़ी से पैसा बना के देगा। और अगर मार्केट में तेज़ी रही तो, तो ऐसा रिटर्न आपको देगा कि आपने बिलीव नहीं कर सकते आप। तो आज ये बीएसई में लगभग 6.3% की तेज़ी दिखा रहा है दोस्तों। बीते एक हफ्ते के अंदर IOL chemical and pharmaceutical के स्टॉक ने दोस्तों अपने निवेशकों को जो रिटर्न कमा के दिए हैं वो तेरह दशमलव चार नौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं स्टॉक ने एक महीने के अंदर six four point two six percent के रिटर्न कमा के दिए हैं। 2020 के अंदर निवेशकों को माला माल कर दिया दोस्तों, तीन सौ बहत्तर परसेंट रिटर्न देके पैसा दोस्तों लगभग लगभग पौने पाँच गुना कर दिया इसने। वहीं दोस्तों एक साल के अंदर स्टॉक ने निवेशकों को तीन सौ अड़तालीस परसेंट का रिटर्न देके पैसा साढ़े चार गुना किया। तीन साल में अपने निवेशकों को इसने किस प्रकार से रिटर्न दिए आइए देख लेते हैं। तो करीब करीब बारह सौ बानवे परसेंट के रोज दोस्तों क्या रॉकेट रैली, पैसा चौदह गुना तीन साल में किया है। तो ऐसे स्टॉक में पैसा लगेगा तो दोस्तों पैसा बनेगा और ये कंसिस्टेंट रैली जारी है। ऐसा नहीं है कि फार्मा से और केमिकल के वेंचर के चलने वाली कंपनी कोविड की वजह से चल रही है, लेकिन ऐसा नहीं दोस्तों, ये कंटिन्यू रिटर्न दे रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दस साल में भी सत्रह सौ परसेंट के स्टॉक ने दिग्गज रिटर्न दिए, पैसा अठारह गुना कर दिया। तो लॉन्ग टर्म के लिए ऐसे स्टॉक को आप यदि पोर्टफोलियो में जगह देंगे तो दोस्तों पैसा बनना लाजमी है। आप लोग पता नहीं कौन कौन से स्टॉक खरीदते हैं, जैसे मैंने नाम भी नहीं सुने होते उस टाइप के स्टॉक आप लोग लेते हैं और कमेंट करते हैं मेरे चैनल पे। तो सोलह सितंबर को एनएसई पे जो क्लोजिंग हुई दोस्तों आठ सौ तेईस रुपये की, वॉल्यूम जो ट्रेड हुए हैं दोस्तों चौबीस लाख तेईस हज़ार सात सौ चौरासी शेयर के, फेस वैल्यू दस रुपये की है। बावन वीक लोग एक सौ छियालीस और आठ सौ अंठानवे रुपये का बावन वीक हाई लगाया है दोस्तों। तो लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही शानदार पिक है।
ऐड करते चलिए अपने पोर्ट। तो दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं इसने बीते एक साल में तीन सौ अड़तालीस परसेंट के रिटर्न दे के फार्मास्यूटिकल एंड केमिकल दोनों में ही काम करती कंपनी, जैसा मैंने आपको बताया। और मार्केट कैपिटल इसका चार हज़ार सात सौ पचपन करोड़ का, ये एक स्मॉल कैप का भी स्टॉक है। और सबसे अच्छी बात जो है स्टॉक के अंदर दोस्तों पी वैल्यूएशन आप देखिए इसका 11.26, अभी भी बहुत ही कम पी पे काम कर रहा है। तो लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही दिग्गज स्टॉक है। केमिकल के साथ साथ फार्मास्यूटिकल में भी काम करती है कंपनी और फार्मा सेक्टर में ज़्यादा काम है, केमिकल में भी इसका अच्छा काम है। तो लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही शानदार पिक हो सकती है। आइए शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। प्रमोटर के पास 43.69% की होल्डिंग है, F I I six point four seven percent, mutual fund point zero two percent, non institutional investor उनचास दशमलव पाँच नौ परसेंट, अदर डी I के पास पॉइंट जीरो थ्री परसेंट की होल्डिंग दोस्तों आई ओ एल के स्टॉक के अंदर दोस्तों देखने को मिल रही है। Majority share holder non institutional, pledge promoter holding none, मतलब गिरवी रखे शेयर की समस्या नहीं है। म्यूचुअल फंड की चार स्कीमों ने पैसा लगाया है, एफ I I के अट्ठाईस स्कीमों ने पैसा लगाया है। High promoter with highest holding Maya Devi Polycot के पास सत्रह दशमलव जीरो पाँच परसेंट की होल्डिंग है। Highest public share holder Vasudev commercial limited के पास सेवन पॉइंट नाइन फाइव परसेंट की स्टेक। आप हम जैसे जो रिटेल निवेशक है चौबीस पॉइंट वन टू परसेंट का स्टेक आप हम जैसे निवेशक भी रखते हैं। तो दिग्गज स्टॉक को पोर्टफोलियो में जगह देंगे तो भरपूर पैसा बनाने का पूरा दमखम रखता है दोस्तों स्टॉक।